मटन करी बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा अगर आप चैनल में प्रक्राइब करना है बनाने कि अब इस सबसे पहले उसमें ऑईलड़ आइड रहेंगे तो तीन से चार बड़े जम्हचा आपने ऐल आड़ करना है। एक ख़ड़ा जम्हच आप इसमें अब देशी की एड़ करती है। वह देशाथ धेश काफी से नहीं खाते हैं अगर आप देशी की तो स्किप कर सकते हैं एक ठीक है। चार मेने आपे साबुत मिर्च एड़ किया है, दो तेश पत्ता आपने इसमें डालने है, इसके साथ में थोड़े से खड़े मसाले और एड़ कीशे के इन सचा अफ्टेव रहेगा, जैसे के दो पड़ी रही शेड़ कीशे, एक टुपना आपने इसमें दाचीनिक एड़ कर कीशे करणी है, कुट के, थोड़ी दिर आ अपने लसुन को पकने अपने कटjवा प्याज के आदे करो कारा। ताकि प्याज के अंदर जो पच्चा टेश होते हैं वो खत्म हो जाए और प्याज थोड़ा से हाँ पर सॉफ्ट विगर शैप्ट ओगे देखिए प्याज को थोड़ी एर मैंने पका लिया है और प्याज यहां पर सॉफ्ट भी हो चुका है इसके फूद आपने इस पहला मट कर देनी है मटन की आपने पुनाई करनी है कम से कम कितनी देल तक 15-20 दिन तक भूटन को जिदना अच्छी तरह मटन को पूंगे बढ़ाएं कि इस नेगल क्याता है तो देखिए अच्छी तरह से मटन को प्याज के साब मेक्स कर दिया है उपर से कबर कर दीशे पांश मिनि देखिए इस तरह मटन बनाएंगे टेस्ट पे चाता है और ग्रेवी अच्छी टेश्टी बन देश की तो इसके बद आपने इसमें पांस से साथ मिन के बद इसमें नमक एड़ कर देना ठीक है तो एक छोटा चमच मैने इसमें नमक कर दिया है नमक को भी मटन के साथ अच् अच्छी तरह से जिसमें पानी था सूख चुक है और जो क्या जैक्तुरी तरह से आपे कलवी चुक है इसके उदापने इसमें अद्रग लसुन का बेस्ट पर दिया है जब यह मटन मुनाते हैं अद्रग और लसुन की क्वश्ट पनाने के लिए ठीक है तो अद्रग लसु कोई मिक्स कर दीशिए और अच्छी तरह से पका लिए लाकि इसके जो स्ट्रॉंग फ्लेवर है वो घठोश है जिंजर गली पेश्ट को भी अच्छी तरह से पका लिए अब आपने मसाल्याइड करने है थोड़ा सा हल्थी पॉर्ट रेड कीशे एक छोटा चमचा पने समे कश्मेरी मिर्च पॉर्ट रेड करना है इसे पकलर अच्छा है के गरी मधन के करीव में और धनिया पॉर्ट रेड करना है वो एक छोटा चमचा पने मैं कर चीन ही तरुड कीए क्सूरी मिथी तालै टालनी है कशूरी मिथी को आप लास पर विड़ाज सकते है और आदर चम बढ़के हमने कश्मेरी में चैड़ किये हैं, वो कलर के लिए यूज़ की जाते हैं, ठीक है, वो मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेशे, टेट से दो मेंट तक लोफ ने मसालों को पका लेशे, इसके पुद आपने इसमें दही एड़ कर लिए हैं, तो 50 क्राम मैंने इसम खटी देही का यूज़ करेंगे, तो मतम की गरेवी तो खटी हो जाएगे, ठीक है, देही को अच्छी तरह से आपने फेट के डालना हैं, और अच्छे से मसालों के साथ देही को भी मिक्स कर लेशे, अब अगर आप को देही ना हो, तो देही की जगा आप टमाटर पीस की डाल सकते हैं, तो देही को मैरे मसालों साथ पका लिए, अब आपने से पानी एड़ कर लेना है, तो जब या मतम को पकाने के लिए पानी डालें, गरम पानी का आपने यूज़ करना है, ठंडा पानी डाला है, एक तो ठंडा पानी तेश को ख्राफ करते हैं, दूसरा उसे कि दो करना के दाले ए वांटन के लेवल में आपने पारी टालना ज्यादा पानी की यूजदा थी कोरी यह थुड़ा से गरम पाफ्वानी राजण आप ड़ा सकते हैं अब यहां पे टमाटरों का भी मैं यूज रहा हूं तो तो माटन ती कि टीन लिए और हाइबरेट वाटन कापनी यूज करना है वो खटी नियों के चाहदा तमाटों की ऊपर वली सता में आपने ना कट लगा देने नीचे से जो टन टोटी उसको काड़ के नाट टीक है और तमाटों को साबूती डालना ही इस तरह से तिन तमाटों डाल दिये देखिये मैं प्रेशर कुकर कुकर से क चाहरा मिनिट तक पकने दीशे अगर उस ताइम तक मटन नहीं पका हुगा तो फिर आप इसल लगवा सकते हैं अब इतनी दिर में मटन के वाद ना पक चाहता है अब मैं आपको बताता हूं होड़ल और रेश्र में चावल कैसे बोईल करते हैं यहां पर देखिये पानी ब ला भी देना है तक इसके लमस ना बने हाइफ लिमें बोईलर तक आपने पीट करना है जैसे बोईला अच्छे का उसके बदा आपने चावलों को ना नो बने तक प्तान है ठीक है दो से दस मिन डग गए यहां पे देखिए छे बच के आट मिन दग में चावल डाले थे छे अच्छे गरम भी रहेंगे और यहां पर मतन को बगते हैं लगो 12 मिन जो गैस के बाद देखे श्टीम नी निकालनी है जैसे श्टीम खर्ण हो जाएगी आप ड़कर रटाइए और के देखिए जो हमने स्वेट टमाटर डाले थे इसके चिलके होते हैं इन चिलकों को आपन पका लेना है और हाई फ्लेम में पका रहा है अगर आपको लगता है यहां पर मतन तुना कच्छा रहे गया है तो आप इसको फिर से कवर करके बिसर लगवा सकते हैं और कि देखिए मटन अच्छी तरह से आपर पक चुक है अच्छा सॉफ्ट मतन बनाए और जो हमने दो आपर आपर आपको लगवा सकते हैं तो आपको लगवा सकते हैं तेंक्यू